सब्सक्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ज़रूर लीजे नमस्कार मैं राना यश्वन दफ्रंट पर आपका स्वागत करता हूँ जहारखन विधानसभा चुनाव के जो नतीजे हैं वो बीजे पी के सामने कुछ बड़े सवाल खड़ा कर रहे हैं और उसमें एक मेसेज है मेसेज ये है कि क्या बीजे पी की पकर कमजोर होती जा रही है क्या मोदी फैक्टर अब धीरे धीरे लोगों के बीच में अपना सर खोता जा रहा है या फिर बीजेपी की जो राजी सरकारें हैं वहां जिस तरीके से सरकारें चलाई गई उन्होंने लोगों का भरुसा खोया है एक साल के भीतर आप देखे कि बीजेपी ने अपना पाँचवा बड़ा राज्य गमा दिया है ठीक साल भर पहले मधप्रदेश, 36 गर और राजस्थान इन तीन राज्यों में बीजेपी की सरकार हुआ करती थी जहां कॉंग्रेस आगई जीत करके महराष्ट एक महीना पहले की बात है और वहां शिव सेना जो बीजेपी के साथ चुनाव लड़ी थी उसने कॉंग्रेस और नसीपी का हाथ ठाम लिया और सरकार बनी बगएर बीजेपी की बीजेपी वहां से भी बाहर हो गई और अब जारखन जैसा राज्य जहां से बेदखल हो गई है इसके कारण क्या है अगर आप फर्याना को छोड़ दें तो हाल में हुए सभी चुनाव में बीजेपी ने मुह की खाई है उसने अपने हाथों से अपनी सत्ता गवाई है फिर कारण क्या है जारखन की बात अगर आप करें तो वहां चार पांच मोटे कारण नजर आते हैं पहला नेतर तो का है मुखमंतरी का है रगवर दास के बारे में लोगों की राय ठीक नहीं रही एक ऐसा राजि जहां आदिवासी बहुल आबादी है और वहां गैर आदिवासी को मुखमंतरी बनाया जाना एक एक्सपेरिमेंट था लेकिन एक्सपेरि आपना चुनावी प्रचार किया और लोगों को अपने पाले में घडा करने के लेकिन सरकार के पास बीजेपी के पास कहने के लिए वह मुद्ब थे जो कंद्रे मुद्बे जो बार-बार बीजेपी हाल के चुनाव में रखती रही है मसलन मोदी का नतुर्त मसलन अरुद्धापर सुप्रीम कोड का फैसला मसलन कश्मीर 370 का हटाया जाना और यह सब मामले यह सब मुद्दे जहारखंड के लोगों के बीच में नहीं चले क्योंकि जहारखंड कैसा राज्य है जहां रोजी रोटी का सवाल बहुत बड़ा है और वहा जहारखंड मौव लिंचिंग फ्री स्टेट होगा और यह फ्री स्टेट का नारा दे करके एक बड़े समुदाय को या एक तबके को बोलिए अप मुस्लिम आबादी जो होती है उसको अपने पाले में खड़ा करने की कोशिश हेमन सुरेन ने की दूसरा बड़ा कारण बीजेपी के भीतर ही बीजेपी के जो कदावर नेता थे उन कदावर नेताओं का पार्टी आला कमान और रगवरदास से ना पटना सर्यूरा को टिकट नहीं दिया गया सर्यूरा यह सब बड़ा नेता जिसके जमीनी पकड़ बहुत अच्छी धार्खंड में रही है और जार्खंड बिहार जब एक था उस समय बिहार में बीजेपी को खड़ा करने की मजबूत कोशिच जिन लोगों ने की उनमें से एक सर्यूरा भी है आपने टिकट नहीं दिया उन्हों टिकट मांगा नहीं उन्होंने घुटने नहीं टेके और रगवरदास से खिलाफ जमशेदपुर पुर से वो लड़ाई में आ गए आज देखे की रगवरदास के जीतने में कितने रोड़े आ रहे हैं और कितना मुश्किल हो रहा है एक मुख मंत्री का अपनी ही पार्टी के कदावर नेता के सामने खड़ा हो करके जीतना जिसने बगावत के तौर पर आपके खिलाफ परचा बढ़ा अर्जुनमुंडा केंदर में मंत्री हैं लेकिन अर्जुनमुंडा रगवरदास ये दोनों नेता से हैं जिनमें आपस में पढ़ती नहीं हैं दोनों के अपने हिस्से हैं धड़े हैं और उन धड़ों के बीच में आपसी तकराव चलता रहता है इसलिए अंदरूनिक खिस कि इस्तान का शुकार भी वहां बीजेपी हुई है इसमें कोई दो राय नहीं है तीसरा बड़ा मामला यह है कि जो एंडिये के दल है या बीजेपी जिन दलों के साथ पिछली बार चुनाव लड़ी उन दलों को साथ नहीं ला सकी खास करके आजसू को यह जहारखंड स्टु सुदेश महतों के साथ नहीं चल सकी सुदेश महतों अलग लड़े उसका नतीजा यह है कि उनके पास सीटें तो हैं लेकिन बीजेपी और आजसू दोनों मिल करके अगर लड़े होते तो फिर स्थिति और तस्वीर कुछ दूसरी हुई होती और बाकी जो जेडियो और राम मुझे समझ में आ रहा है वहां जारखन के भीतर वो विपक्ष का लाम बंद होना विपक्ष की पार्टियां खासे कॉंग्रेस जारखन मुक्ति मोर्चा और आरजडी इन तीनों दलों ने यह सोच लिया था कि अगर बीजेपी का सामना करना है जारखन में तो हम तीनों को एक साथ होना होगा और सीटों की साज़ेदारी बीजेपी से पहले इन तीनों दलों ने कर ली थी और जारखन में चुनाओ की तैयारी और चुनाओ का जो अपना अभ्यास होता है वो विपक्ष ने बीजेपी से पहले किया जबकि बीजेपी इस मामले में विपक्ष हमेश आगे रही लेकिन जारखन में ऐसा रहा नहीं बलकि जारखन में विप्लक्ष ने बीजेपी को पीछे छोड़ दिया था तो इन तीनों दलों के साथ आने का मतलब यह हुआ कि तीनों दलों का वोट या वोट बैंक साथ रहा और फिर नतीज़ा आप देख रहें कि अब सरकार हमन सुरेन के अगवाई में बनने जा रही है आगे कुछ ऐसे मुद्दे रहे जो स्थानिय मुद्दे होते हैं उन मुद्दों को लेकर के भी रगवर्दास सक्रिये नहीं रही यूं कहिए कि एक तरह से गवर्नेंस रगवर्दास का जारखन में अच्छा नहीं रहा और ल सीटे निकाल ली है या उसके आस पास बीजेपी के सीटों की संख्या आ गई है तो आप यकीन मानिए रगवर्दास या जारखन की सरकार के कारण नहीं है बलकि यहां से नरेंदर मोदी का जाना या अमिश्वा का जाना बीजेपी की अपनी जो बूथ मेनेजमेंट की रण पनीची नहीं होती तो बीजेपी के हालत जारखन में बहुत बुरी होती है लेकिन जो बड़ी बात है वो यह है कि महरास्त और जारखन के बाद अगला चुनाव महीने दो महीने के अंदर दिली में होना है और इन दोनों राज्यों के चुनाव नतीजों का असर दिली पर पड़ेगा ये लाजमी सी बात हैं मोटे तोर पर समझ में यह बात आती है वैसे चुनाव नतीजे है बहुत हचि तक बहुत सारे मसनों पर बहुत सारे मुद्डों पर निर्भर करते हैं जिसमें स्थानिय मसलन महराष्ट, मसलन जहारखंड, मसलन जमु कश्मीर लेकिन साल भर के भी तर जिस तरीके से बीजेपी लगातार अपने राज़ गवाती जा रही है उसमें जहारखंड सबसे ताजा पड़ाव हैं। आप देखें तो दिसंबर 2018 और दिसंबर 2019 के भारत के नक्षवे में जमीन आसमान का अंतर आ गया है। दिसंबर 2018 में भारत का पूरा नक्षवा के सरिया रंग से रंगा हुआ आपको नजर आता था और अब वो खाली दिखता है। मदपरदेश, 36 गर, राजस्थान, महाराष, जारखंड ये तमाम राज़ जो हैं वो के सरिया रंग से बाहर आ गए हैं और अब ये गैर के सरिया हो गए हैं। बीजेपी बहुत सीमित दारे में आ गई हैं। जारखंड में जो नतीजा बीजेपी के हिस्से में रहा है, जो सीटें उसके पास आई हैं, उसमें सबसे बड़ा मसला या सबसे बड़ा जो फैक्टर रहा है, वो नेंद्र मोदी का रहा है और अमिज शाह के अपनी को वहां तक पहुचाया है, जहां इस बार वो नजर आ रही है, अगर ये सिर्फ वहां के मुख्मंत्री के बूते के बात होती है, वहां के सरकार के बूते के बात होती, तो फिर सीटों की संख्या आदी हो गई होती, रगबर दास की सरकार ने वहां कोई काम नहीं किया है, और काम ना करने के बाद भी सरकार अपने किये हुए काम के आधार पर और उसके नाते वोट मांगती है, तो आप समझे को सरकार का भरोसा लोगों के बीच में क्या रहा है, सचाई यही रही है, और इस सचाई से अगर मुः फेर करके कोई आदमी रहता है तो वो पार्टी की भलाई या बीजेपी की बेहतरी तो नहीं ही चाहता होगा, बीजेपी को तमाम लोग समझ लें, जो लोग बीजेपी को एक अजेय दल के रूप में खड़ा कर रहे थे, और बीजेपी को लगता था कि अब वो किसी भी चुनाव में हार नहीं सकती है, लेकिन हार का एक सिलसिला चल रहा है और पार्टी लगातार राज पर राज गमाती जा रही है, आप यह देखिए कि अगर महराश्ट में आप अपने साथी दल को अपने पास नहीं रख सके, जारखन में आप जिन दलों के साथ पिछली बार चुनाव लड़े थे, अगर उनको आपने साथ इस बार नहीं लिया तो फिर आपके पास कोई बुन्यादी दिक्कत है और नीतिगत दिक्कत है, या फिर वो आपकी अपनी सोच की है कि आपको लगता है कि पार्टी इतनी ताकतवर हो गई है कि अब उसको किसी साथी की जरूरत नहीं है, लेकिन साथ ही आपके जीत में सहयोग करे या ना करे आपकी हार का कारण बन सकता है, जारखन में यह बात सामने नजर आ रही है, बिहार में साल भर के बीतर चुनाव हैं और नितीश कुमार के बगयर अगर बीजेपी के रणनितिकार और बीजेपी का नेतरती यह सोचता है कि वो बिहार में जीत हासिल कर लेंगे, तो यह फिर वैसी ही बात है जैसी की जहारखंड में है इसलिए नितिश कुमार के साथ बीजेपी का बिहार में चलना एक बार फिर से एंडिये की सरकार की जीत का तै करना होगा नहीं तो एक और राज बीजेपी के इंतजार करेगा उसके नक्ष़ से या के सरिया रंग से बा राज्यों के दायरे से बाहर करना है तो उसको लामबंद होना पड़ेगा और यह लामबंदी जो है वो बहुत काम की है जहारखंड इसका उदाहरण है नमस्कार प्रूबंद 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 जो है जो है जो है नमस्कार